पान खाने का क्रेज और बहु को करना था हर काम बहुत तेज पान खाते हुए ठीक से बोल नहीं पाती थी सास और पान थूब भी नहीं सकती थी क्योंकि पान था बना रसी और बहु सुनती कुछ थी करती कुछ थी ऐसे में सास को कभी आ जाता था गुसा तो कभी हसी वहू खाना बना दूँ क्या गाना बना दूँ जी अभी बना कर लाई खाना खान कर दूँग सपाले कौन सा दूँग मचाले अड़ दूँग दूँग सपाले दूँग भी गाती हूं सासुमा सास परिशान होकर अपना सर पकड़ लेती है और बहु की हरकत देखकर वो बहु से कुछ नहीं कहती है एक दिन घर में आते हैं एक महमान सास उस वक्त पीच बार रही होती है अपना पाल और बताया हूं कैसे हैं क्या कह रही हूं अरे पूछ रही हैं पैसे हैं अज़र नहीं कैसे हैं पैसे हैं साहब अरे कैसे हैं बोल रही हूं कैसे हैं आप कह दीजिया अरे पैसे हैं साहब बोल रही हूं पैसे हैं साहब दे दीजिये अरे, पैसे क्यों मांग रही है, हमने कोई उधार लियाए कि आपसे? नहीं जो, वही तो, बोल रही है, वही तो, आपने पैसे लिये ही होंगे उनसे, अरे यार, पान धूब बेजेना, फिर बोल लीजिए, नहीं दूब आपसे, क्या ठीक से बोलिये ना ठोक दूंगी रुको ठोड़ा कह रही है ठोक दूंगी रुको थोड़ा अरे हम मेमान है आपके यहाँ नास्ता पाने के बात करने के जगा मार पिट के बात कर रही है अरे नास्ता पकर लो है क्या बोल रही है रास्ता पकर लो अगर सब बेहिज़त ये यार दोनों सास बूम मिलकर डरा धमका रही है अरे रुको सही आशू करके आई पान निकालूंगी रुको क्या क्या कहना जाती हो अरे रुको बूम आशू करके आई पान निकालूंगी रुको बस इतना कहकर सास चली जाती है ठूकने पान लेकिन बहु से सास की बात का मतलब पूछ लेते हैं महमार अब ये क्या बोल कर गई है सुना नहीं पोल रही थी रुको अभी चाकुधार के लाई जान निकाल लूँगी रुको बस बहु की बात सुनके भाग जाते हैं गेस्ट और सास का पान थूकना भी चला जाता है वेश्ट अरे बहमान किदर गया है भाग गया है आपने कहा था ना चाकू जान निकालेंगी अरे बोला था आथू चाकू नहीं और पान निकालूंगी जान नहीं अरे तू मेरे घजलकारी मिक्स बनाएगी तो लोग कुछ का कुछ तो समझेंगे ही अरे क्यों बोलती है वीच में आपकी बाद किसी कुछ समझ में नहीं आती इसलिए अरे तो पान रहता है ना जबान पे अरे खाई के पान बनारस वाला लग जाता है आपकी जबान पर ताला मा जी हजार बार समझाया है पान खाते वर तो चुप रहा करिये बाद का बतंगर बन जाता है अरे पान पहले महमान बाद में अरे इतना रसीला पान कैसे ठोक दूँ तो वो भी महमान के लिए किसी दिन ना ये पान के चकर में बड़ी मुसिबत में फश्या होगी आप लेकिन सास ने नहीं मानी बहु की बात और पकरे रखा बनारसी पान का साथ घर में घटी रहती एक जैसी घटना सास बोलती दिल्ली पर बहु सुनती पटना एक बार महले में बन रही थी पक्की सडक जिसके उधाटन में आने वाले थी विधायक सास और बहु भी वहां पहुँची सोचा नजारा होगा देखने लायक भीड में सास थी सबसे बुजर्ग संचालक ने बुला लिया उसको स्टेज पर आशिरवाद के लिए और विधायक जी थे मुख्य अती थी तो उनका भाशन रखा बाद के लिए मा जी मौले में सबसे बुजर्ग हैं आप स्टेज पर आईए और नई सड़क के निर्माण के लिए आशिरवाद रुपी दो शब्द गईए जबान पे रखे बनारे सी पान सास मंच के तरफ बढ़ गई और पान खाती सास के बाद को कोई नहीं समझेगा ये सोच के बहू भी मंच पर चड़ गई नमस्कार महले वालो महले महले वालो महले वालो आँ चीके चीके समझी मैं बहुत कुष्य हूं कि जो रोड बन रही है मैं बेवकुफ हूं जो रोड बन रही है बेवकुफ नहीं, बहुत कुश, बहुत कुश, ओ, बेवकुफ नहीं, बहुत बेवकुफ, आम आत्मी का विकास होगा, आम आत्मी का विनाश होगा, विनाश नहीं दिकास, विनाश नहीं विकास होगा, आ-आ, सारी सासुमा, विजायद जी, बहुत जी, बहुत जी, बहुत आदमी है विदायक जी नौटी नौटी बढ़िया आदमी है अरे सासमा ये क्या बोल रही हो पहले तो सास बहु की बात सबको हसाती है पर बात तब बिगरती है जब विदायक जी पर आती है ये क्या बोल रही है दोनों मेरे बारे में विदायक जी कभी महले की संदर कांड कर हैं नहीं बहू मुझू ठीक सवाडूल स्वारी मांजी विदायक ची बहूत निकास कोटश न विदायक जी बहुत बखवास करते अर्यार बहू मेरा मटनल विदायक जी सबके कच्छे के बारे में सोचते हैं विदायक जी सबके कच्छे के बारे में सोचते है मा जी ये क्या बोल रही है आप अरे ये क्या घंगोर बेज़ती है मेरी कोई रोको इंको नेता जी का गुस्टा देखकर सास हो जाती है परिशान पहु को डाटने के लिए इस टीज पर ही ठोक देती है पान पान के पिश्कारी की धार में होता है उच्छाल सामने बैठे नेता का कुर्ता हो जाता है छीटे से लाल बिदाए कि मुझे माफ करो अब मैं पान नहीं खाओंगी सासुमा मुझे भी माफ करो अब मैं आपकी बात में टांग नहीं अडाओंगी अरे आप दोनों मुझे माफ करो आपका महला मुझे माफ करे भगवान मुझे माफ करे जो मुझे यहां आने का पाप हुआ भीड जूर जूर सी चाहा के मारती है